हेलो दोस्तों मेरा नाम है आश्रप शेक और टेक गाइड के फर्स्ट एपिसोड में आपका स्वागत करता हूं तो मैं आज आपको computer basic सिखाने वाला हूं इसे पहले basic सिखने से पहले पहले आप मेरे चैनल को subscribe और like कर दीजिए subscribe कैसे करना है यहाँ पर जो red color का जो icon दिकरा है उस पर subscribe लिखा है उस पर आपको click करना है कि इससे आपका यह फाइदा होगा कि आपको रोज जो मेरे updates आएंगे वह आपको पाता चल जाएगा तो चलिए शुरू करते है Tech Guide का फर्स्ट एपिसोड जिसमें मैं आपको computer basic सिखाने आप बेसिक से आने की folder कैसे create किया जाता है फोल्डर क्या होता है फोल्डर क्यों यूज रहें मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यह आपका desktop डेस्क टॉप स्क्रीन तो इस पे आपको एक फोल्डर बनाना है तो यह कैसे बनाएगा तो सबसे बहले आपको आपके जो माउस पे का राइट क्ली है वो दबाना है प्रेस करना है यह मैंने प्रेस किया तो अभी आपको इसमें एक न्यू कलर का आप्शन दिखेगा और उससरी क्लिक किया और फोल्डर उस पे जाकर जाकर आपको फोल्डर बनाए तो इसलें क्लिक क्या होगा तो यहां पर आपका फोल्डर बन चुके आप अल्युशन वागी इस फोल्डर को कोई नाम देना होगा तो इसके लिए आपको रिनेंप होगा list डेकर करना होगा विदी यहां पर रेनेम होगा सेकें। आपको फोल्डर का नाम तख कुए यह मुझे इस फोल्डर का नाम तो टेक गाइड रखना है तो मैं यह कम लैप्ट अपने स्वरी आपने कीबूर से टाइप कर रहा हूं आप भी वहां से कीजिए यह तो टेक गाइड्स तो चलिए दोस्तो इसको ओपन कैसा करना है आश्यों कवेस्ट अब तो फ़एले तो इस पर एक क्लिक किजिए रैफ्ट क्लिफ इस से कैंड इसली अब उसी के ऊपर वापस लेफ्ट क्लिक कीजिए यह आपका ओपन ऑप्षन आएगा ओपन कीजिए अ यह यह option और आपको shortcut में तरना है तो इसके लिए भी और एक option है यह जो folder है इस पर आपको double click करना होगा left double click वह भी भूट स्पीड में जैसे कि ऐसे तो आपका यह option आज जाएगा अभी आपका folder आप सिद्धे है कि इस फोल्डर के से बनाया जाता है तो अभी इस folder के अंदर आगर आपको और एक फोल्डर बनाना हो तो कैसे बनाए यह आप जानते है तो इसमें आपको दो आप्शन्स आएगे फोल्डर बनने के लिए तो पहले पहला आप्शन जो पहले कियाता हूँ यह एक सेम रहेगा तो भी मैं आपको एक बार दिखा लेता हूँ वड़ा स्पीड में यह राइट क्लिक किया और न्यूद आपकर फोल्डर पे क्लिक के और आपका फोल्ड अपर दिख जाएगा उसपे क्लिक करने से आपका फोल्डर आजाए यह शॉटकट वे और इसको वापस नेम की जिए एवी सीमें कर दिया एवीडिस और यह आपका फोल्डर बनाना आप सिक गया हूँ तो अभी इसके आद में चलते है सीधा डॉक्यमेंट के सिराय करते है अभी इस फोल्डर को उपन किया और इसमें आपको आगर न्यू डॉक्यमेंट बनाना है डॉक्यमेंट यह नहीं की टेक्स्ट डॉक्यमेंट विंडर आचित पावर पॉइंट यह कुछ भी सेव करना है यह कुछ भी तो आप ऐसे भी सब्सक्राइब बोच दूक्शन से त अभी आपको सम्ल्द Archive के मरन है इसको नाम में आए कर से सुधूभन करें और यह आपको जो धालना है वो डाल सकते तो जैसे कि मुझे अभी इस मेरे लिगना है मुझे लिखना है इस में लीज सब्सक्राइब और मैंने अभी से अभी हमें से विखे विखेस करने के लिए अप्शन से यहाप पर दो आप्सें जाएगे शेव यह से वैस्ट तो आपको क्या खरना है सेम्किये तो डानेकील ओझेब आप को सेव आएज पर यहां आ याया दरेना अच्छि वाथ होदी है तो से डाओ से पी आपको यह फोज आ घो कहां पर सिंधिक आरेummy अब पर सि birazी लिए मेरे मेरे था वूल में अखुषा हो अम जे लिए जुट तो यहां पर आएगा टेक्टाइज इन्फरमेशन टेक्स्ट अल्रेडी एक्षिट दू यूँ वांट रिप्लेसित तो हां तो क्या करना चाहिए येस इसको क्लिक करोगे तो आंदर आपको जो मेरे वहां पर डाइब करते हैं यानि कि आपका डॉक्मेंट से हो चुका है और लेफ्ट साइट से डाउन साइड में सेकंड लाश्ट जो होगा विंडोस तो उसको दबाना है दबा के रखके आर दावाना विंडोस आर तो यहां पर नोट नहीं है पर उपन में रन आ जाएगा रन में आपको टाइप करना है नोट पैड अगर आपको वर्ट पैड पैस डेक्स टॉप और यह फोल्डर देस्टीन इंड फीट फोल्डर और यह एक्स वाइज अब सेव करते हैं चले इसको नाम यहां पर से दे सकते है नाम दे दिया तो चलिए आपना फोल्डर फाइल डॉकिमेंट से हुई है नहीं देखने चलते हैं तो एक्सवाइज और यह आपकी डॉकिमेंट और यह आपने टाइप किया तो मिल गया है तो यह था मेरा फॉस्ट फॉल्डर कैसे अभी मैं आपको और चीज़ बताने जाता हूं कि फोल्डर माइक कंप्यूटर में कैसे बनाते है अगर समझो आपको फोल्डर डी लोकल डिस्क डी में बनान यह बनाने भी सेम यूप्षन है कुछ नहीं न्यूव फोल्डर और फोल्डर का नेम एकस वाई जो आपको पूट करना है जैड ओके यह एक अप्शन है और यह और यह अप्शन है न्यूफ फोल्डर यहां पर जो दीकरा है यह तो इसपे क्लिक किजिए न्यूफ फोल्ड जो टाइप करना है और इसको सेव घर बीजिए यानेगी आपका जो डॉक्यमेंट हो चोटा है तो चलिए दोस्तों यह था मेरा बेसिक वीडियो जिन बेसी बीगिनर्स के लिए जिने कंप्यूटर का कुछ नहीं आता है तो भी आप यह वीडियो देख सकते हैं मेरे बहु कोई डॉट होता है तो मुझे कमेंट करके रूर बताईए जन्यवाद शुक्रिया जैहिन